नमस्कार दोस्तों, ज़रा गंभीरता से सोचिए, क्या महाराष्ट्र की जनता ने ये दिन देखने के लिए मतदान किया था 21 अक्टूबर को? क्या उसने ये चाहा था कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लगे, या उसने कोई और जनादेश दिया था? और वो जनादेश क्या था? जनादेश था एक ऐसे गठबंधन के लिए जिसकी सरपरस्ती में उसने पाँच साल तक एक अच्छा शासन देखा था। 288 के सदन में भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना की युति को उसने 160 से ज़्यादा सीटें दी थी। 105 सीटें भारतीय जनता पार्टी को और छप्पन सीटें शिवसेना को। और जिस समय ये जनादेश आया उस समय किसी को भी इस बात में कोई शक सुबह नहीं था कि फिर से वहाँ भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनने जा रही है। लेकिन ये हालात आखिर कैसे पैदा हुए कि कहाँ तो राज तिलक होना था और कहाँ महाभारत छिड़ गई। और महाभारत भी कैसी कि जो भारतीय जनता पार्टी के साथ पिछले ढाई तीन दशक से अलग-अलग सरकारों का हिस्सा रही, कभी उनकी सरपरस्ती में सरकार बनी, भारतीय जनता पार्टी उसका हिस्सा रही, कभी भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकारें बनी केंद्र में और 2014 में महाराष्ट्र में, और शिवसेना उसका हिस्सा रही। तो ये स्थितियां परिस्थितियां आखिर कैसे पैदा हुई कि शिवसेना ने अपनी उस सहयोगी के खिलाफ ही बगावत का बिगुल फूंक दिया जिसके साथ वो ढाई तीन दशक से गठबंधन में थी। क्या जनता ने ये जनादेश दिया था कि शिवसेना भारतीय जनता पार्टी के बजाय कांग्रेस के साथ या एनसीपी के साथ मिलकर के साजिशें रचे और उनके साथ सरकार बनाने के लिए कोशिश करें? क्या महाराष्ट्र की जनता ने शिवसेना का मुख्यमंत्री बनाने के लिए जनादेश दिया था? शिवसेना ने जो कुछ किया है उसने बहुत गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। और ये सवाल क्या हैं? सवाल ये है कि नरेंद्र मोदी की सरकार ने पिछले पाँच साल में और devendra fadnavis के नेतृत्व में महाराष्ट्र की सरकार ने भ्रष्टाचार के खिलाफ जिस तरह की मुहिम चलाई है, चाहे दाऊद इब्राहिम हों चाहे दूसरे लोग हों, उनकी जो अवैध संपत्तियां हैं उन पर जिस तरीके से हाथ डाले हैं, उनको जिस तरीके से बेनकाब करने की कोशिश की है, और जो पर्दों के पीछे से सौदेबाजी होती रही है वहाँ ज़मीनों की और दूसरी चीज़ों की, जिस तरीके से उनको बेनकाब किया है, काले धन का जो साम्राज्य है उसको बाहर लाकर उस पर जो प्रहार करने की कोशिश की है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि पर्दे के पीछे से ही कुछ ऐसी ताकतें सक्रिय हैं जो नहीं चाहती कि महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार किसी भी तरीके से रिपीट हो। आपको याद होगा, ईडी ने करीब छः महीने पहले राज ठाकरे को सम्मन किया। इसके अलावा प्रफुल्ल पटेल, जो sharad pawar के नज़दीकी हैं, उनको नोटिस इशू किए गए, उनसे घंटों घंटों पूछताछ की गई और ये पता लगा कि दाऊद के एक दाहिने हाथ समझे जाने वाले इकबाल मिर्ची के साथ उन्होंने किसी प्रॉपर्टी की डील की है, और वो भी तब जब वो केंद्र में मंत्री थे और मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, यानी केंद्र में यूपीए की कांग्रेस की सरकार थी जब उस प्रॉपर्टी की डील हुई थी। तो ऐसे में अगर शिवसेना एनसीपी का साथ देती है या लेती है, कांग्रेस के साथ गठबंधन बनाने की कोशिश करती है, उसका सहयोग लेकर के अपना मुख्यमंत्री बनाने की कोशिश करती है, तो इससे क्या सवाल खड़े नहीं होंगे? दूसरे, आज जो लोग राज्यपाल पर सवाल खड़े करने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने पर्याप्त समय नहीं दिया, 24 अक्टूबर को रिजल्ट आ गए थे और शिवसेना के प्रवक्ता sanjay raut ने उसी दिन से भारतीय जनता पार्टी को आंखें दिखानी शुरू कर दी थी और उन्होंने किस किस तरह के बयान दिए हैं ये रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने बार बार ये कहा कि शिवसेना का ही मुख्यमंत्री बनेगा। उन्होंने यहाँ तक धमकी दी कि भारतीय जनता पार्टी या तो हमें ढाई साल के लिए मुख्यमंत्री का पद दे, नहीं तो हमारे पास सत्तर एमएलए हैं और हम जिस दिन ठान लेंगे उस दिन अपनी सरकार बना करके दिखा देंगे। 170 एमएलए कैसे होते हैं? यानी छप्पन उनके, कुछ निर्दलीय, चौवन एनसीपी के, चवालीस कांग्रेस के। ये एक तरीके से ब्लैकमेल की भाषा थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व उनकी धमकियों में, उनकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आया और भारतीय जनता पार्टी ने अल्टीमेटली राज्यपाल को कह दिया कि हमारे पास बहुमत नहीं है, हम सरकार नहीं बना रहे हैं। और उसके बाद जो ये दावेदारी कर रहे थे हमारी जेब में 170 एमएलए पड़े हैं, इनकी पोल खुल गई।
एनसीपी ने भी लेटर नहीं दिया शिवसेना की सरकार के लिए। कांग्रेस मीटिंग पर मीटिंग करती रही, उसने भी पत्र नहीं भेजा। और नतीजा क्या हुआ? जितना समय राजभवन ने शिवसेना को दिया था सूची सौंपने के लिए, उस 24 घंटे में शिवसेना सूची सौंपने में नाकाम रही। यानी आप कई दिन पहले से 170 एमएलए अपनी जेब में होने का दावा कर रहे थे। जब राजभवन में सूची देने का समय आया तो आपके पास कोई सूची नहीं थी। जनता को किसने भ्रम में रखा और महाराष्ट्र की जनता के साथ किसने धोखाधड़ी की? महाराष्ट्र की जनता ने भाजपा शिवसेना को जनादेश दिया था। महाराष्ट्र की उस जनभावना का निरादर किसने किया? इसका जवाब शिवसेना को देना पड़ेगा। और जो sharad pawar पर्दे के पीछे से इस भूमिका में थे कि किसी भी तरीके से भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना की सरकार ना बनने पाए, आखिरी समय में वही sharad pawar राजभवन से लेटर ले आए। और उस लेटर में क्या था? राज्यपाल ने उनसे पूछा था कि चूंकि तीसरी बड़ी पार्टी आप हैं, क्या आप सरकार बना सकते हैं? और फिर sharad pawar ने बैठ के करनी शुरू कर दी, कांग्रेस से बात करनी शुरू कर दी अपनी सरकार बनाने के लिए। यानी जो शिवसेना एनसीपी नेता sharad pawar के दम पर और कांग्रेस के समर्थन के दम पर सीना फुला फुला करके भारतीय जनता पार्टी को गालियां दे रही थी, चैलेंज दे रही थी, उसने अपनी आंखों से देखा कि वही sharad pawar अपनी सरकार के लिए प्रयास कर रहे हैं। और एक अहम सवाल कि शिवसेना किसको धोखा दे रही थी? भारतीय जनता पार्टी को, अपने आप को या महाराष्ट्र की जनता को? ये बेशर्मी की हद है कि इस सारे सिनेरियो के लिए, इन सारी परिस्थितियों के लिए शिवसेना अब भी भारतीय जनता पार्टी के सिर पर ठीकरा फोड़ने की कोशिश कर रही है, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने डे वन से यह कहा था कि पाँच साल तक मुख्यमंत्री भारतीय जनता पार्टी का ही होगा। और अब जबकि महाराष्ट्र राष्ट्रपति शासन की ओर अग्रसर हो गया है, तब भी वो सुप्रीम कोर्ट तक दौड़ रही है कि हमें पर्याप्त समय नहीं दिया गया और राज्यपाल ने पक्षपात किया। भारतीय जनता पार्टी को तो 48 घंटे का समय दे दिया और हमें केवल 24 घंटे का समय दिया और उसकी समय सीमा नहीं बढ़ाई। कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह आमतौर पर तो गलत बयानी के लिए जाने जाते हैं, लेकिन कम से कम उन्होंने इस मामले में महाराष्ट्र के GovernorBhagatSinghKoshyari की तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि पहले उन्होंने सबसे बड़ी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी को बुलाया, जब भारतीय जनता पार्टी ने मना कर दिया कि हमारे पास नंबर नहीं है, तो उन्होंने दूसरी बड़ी पार्टी शिवसेना को बुलाया। शिवसेना भी 24 घंटे में अपना बहुमत के आंकड़े जितने विधायकों की सूची उनको नहीं दे सकी, इसलिए राज्यपाल ने तीसरी बड़ी पार्टी को भी बुलाया, यानी एनसीपी को। तो राज्यपाल की तरफ से कोई गलती नहीं हुई है। इसके बावजूद शिवसेना खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाली स्थिति में है और अब सुप्रीम कोर्ट में जाकर राज्यपाल के फैसले को चैलेंज कर रही है। मुझे जितना अनुभव है, मुझे नहीं लगता है कि सुप्रीम कोर्ट इसमें किसी भी तरह का हस्तक्षेप करेगी और सुप्रीम कोर्ट में भी शिवसेना को मुंह की खानी पड़ेगी। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें और अभी तक अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।